एक मित्र आपके लिए। Yeshu Apka Mitra. मेरा एक मित्र है, वो सबसे अच्छा मित्र है। ऐसा कोई पहले कभी नहीं हुआ। वो बड़ा दयालु है और सच्चा है। मैं चाहता हूँ कि आप भी उसे जानें। उसका नाम यीशु है। बड़ा अनोखी बात यह है कि वो आपका भी मित्र बनना चाहता है। मैं उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। हम ये कहानी bible में पढ़ते हैं। bible सच्ची है। ये परमेश्वर का वचन है। एक परमेश्वर है जिन्होंने संसार और संसार के सभी चीज़ों को बनाया है। वो स्वर्ग और पृथ्वी के परमेश्वर है। वो सभी चीज़ों को सांस और जीवन देते हैं। यीशु परमेश्वर का बेटा है। परमेश्वर ने उसे स्वर्ग से इस पृथ्वी पर भेजा कि वह हमारा आपका उद्धारकर्ता बन जाए। परमेश्वर ने जगत से इतना प्यार किया, अर्थात उसने आपसे और मुझसे प्यार किया कि उसे अपना इकलौता बेटा यीशु को भेज दिया हमारे पापों के लिए, हमारे पापों के लिए मरने, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। यूहन्ना तीसरी अध्याय पद सोलह। यीशु इस पृथ्वी पर एक छोटे नन्हे बच्चे के रूप में आया। पृथ्वी पर उसके पिता और माता यूसुफ और मरियम थे। वो गौशाला में पैदा हुआ। वो गौशाला में पैदा हुआ और चरनी में रखा गया। यीशु यूसुफ और मरियम के साथ बढ़ता गया और उसने माता-पिता की आज्ञा मानी। वो यूसुफ को बढ़ई की दुकान में मदद करता था। जब यीशु बड़ा होकर एक आदमी बन गया, उसने लोगों को अपने स्वर्गीय पिता के विषय में बताया। उसने दिखाया कि परमेश्वर उनसे प्यार करता है। उसने बीमारों को चंगा किया और जो दुखी थे उन्हें शांति दी। वो बच्चों का मित्र था। वो चाहता था कि बच्चे उसके पास आए। बच्चों के लिए उसके पास समय था। बच्चे यीशु को प्यार करते थे और उसके साथ रहना चाहते थे।
कुछ लोग यीशु को नहीं चाहते थे। वे उसे जलते थे और उससे नफरत करते थे। वे इतना अधिक नफरत करते थे कि उसे मार डालना चाहते थे। एक भयानक दिन उन्होंने यीशु को क्रूस पर चढ़ाकर मार डाला। यीशु ने कुछ गलत नहीं किया था। उसे हमारे स्थान पर मरना पड़ा क्योंकि अपने और मैंने गलत किया था। यीशु की कहानी उसकी मृत्यु के साथ खत्म नहीं हुई। परमेश्वर ने उसे मृतकों में से जिलाया। उसके चेलों ने उसे देखा और एक दिन वो वापस स्वर्ग में चला गया। आज वो आपको देखता तथा आपकी बात सुनता है। वह आपके विषय में सब कुछ जानता है और आपकी चिंता करता है। बस प्रार्थना करे और उसके पास आ जाए। अपनी परेशानी के विषय उसे बताए। वो आपकी सहायता करने के लिए तैयार है। आप अपना सर झुका के उसे बात कर सकते हैं, कहीं भी और कभी भी। किसी दिन वो फिर से आने वाला है। जिन्होंने विश्वास किया वो उन सबको अपने घर स्वर्ग में ले जाएगा।